नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है सौरवक्मार और आपका स्वागत है इसके टुटोरियल में दोस्तो आज का जो यह वीडियो है मॉडल सेट नमबर थ्री है और आज जो मैं डिसकस करने वाला हूँ मॉडल सेट नमबर थ्री और यह जो questions आज रहेंगे इस episode में वो सारे questions जो है previous year के questions है मतलब previous years that means 2015 के questions है दोस्तो आज एक friend ने comment किया था कि can you upload 2016 previous year questions तो मैंने seen किया उस comments को और मैंने search किया ढूंडा और तो मिला हमको 2013, 2014 and 2015 के questions 2016 के questions नहीं मिले यह upload नहीं हुआ था तो दोस्तो एक्चली होता कि है कि एक्जाम जो है online होता है यह questions तो offline होता नहीं जो print होगा तो direct upload होगा नेट पे यह जो questions होते हैं यह students से पूछ करके मतलब these questions are the collections of students contributions, forms of different forums and websites यह जो होते हैं मिले जूले होते हैं students से पुछा जाता है contribute और एक जगह collect करके उसको बना दिया जाता है लेकिन maximum questions इसी सब टाइप कराते हैं और यही है previous questions तो हम लोग इसमें discuss करेंगे इस questions में क्या है इसका answer और हम लोग अभी इस वीडियो में यही सब चिज़को अच्छा से explain करेंगे और देखेंगे दोस्तों यदि आप इस channel पर नए है तो प्लीज इस channel को subscribe कर लिजिए तो अब start करते हैं general attitude episode number 12 में नाटा के previous year 2015 के questions को और बहुत जल्द ही 2014-2013 का भी previous year questions upload कर दूँगा तो चलिए हम लोग देखते हैं सबसे पहले model set number 3 के कुछ questions को तो सबसे पहले आपके screen पर questions आ रहे हैं वो जो है party में होता है और ये जो questions real में questions हैं और ये सब पुछा गया था तो सबसे पहले तो question है आपके screen पर काता है identify the top view of the object आपके screen पर दीख रहा है आप लोग इसको observe कीजिए और answer को बताएं ऑप्सन भी दिए वे हैं a b c and d top view मतलब आप उपर से देख रहे हैं इस object को तो कैसा दिखेगा चलिए आपने सोच लिया तो मैं अब answer बता रहा हूं इसका जो answer होगा दोस्तों वो होगा option a option a is correct answer अब हम लोग देखते है question कोस्चन नमबर दो कहता है हीज ट्रेन डैस टू रोटर डेम एट शिक्स पी एम सार्प कि इसका मतलब क्या होगा वहां फिल इंदा ब्लैंक के जगा पे क्या फिल होगा आप लोग अपने स्क्रीन पे questions को देख रहे हैं और इसको बताईए इसका क्या होगा correct answer अब जर्ब कीजिए और सोचिए अब मैं answer इसका बता रहा हूँ तू का जो answer होगा वो होगा departs a अब जो है सबसे important questions जो कि मैं previous में model set test में one or two में मैं बता चुका हूँ identify the building वाले questions एक fix रहते हैं एक या दो fix रहते हैं आएंगे ही आएंगे और देखिए 2015 के questions में जो है पुछा गिया है identify the given image दिया हुआ है option a है मिनरेट आफ मेड़ान्स ग्रांड मोस्क्यू मिनरेट आफ ग्रेट मोस्क्यू आफ कैरेओन और मिनरेट आफ नेशनल मोस्क्यू आफ मलेसिया और दा गावानिमा मिनरेट कौन सा ये सही answer है आप लोग observe किजिए अब मैं answer बता रहा हूँ 3 का जो सही answer होगा वो होगा मिनरेट आफ ग्रेट मोस्क्यू आफ कैरेओन्य मतलब option b जो है correct answer होगा अब हम लोग next question देखते हैं next question है आपके screen पे form follows function form follows function said by ये कौन कहे थे form follows function option a है frank on gary b है f l right c है louis sulvian और d है louis khan किसने कहे थे तो इसका जो correct answer होगा वो होगा option number c louis sulivian अब दोस्तो next question है fifth number कहता है the depression in the brick is called option a है bean b है frog c है duct और d है smug तो क्या होगा इसका सही answer मैं बता रहा हूँ पांच का जो सही answer होगा वो होगा option b frog अब आम लोग देखते है next question six number कहता है the dome of राष्टपती भावन is influenced by option a है गुरुद्वारा b है temple c है मॉस्क्यू और d है इसका सही answer आप लोग सोचिए तो अब मैं इसका सही answer बता रहा हूँ सही answer जो होगा इसका इस्तोफ डी चलिए अब हम लोग next question देखते हैं seven number कहता है identify the given materials option a है cement blocks, b है concrete bricks, c है plastered clay tiles और d है fly as bricks आप लोग इस questions के answer को observe किजिए क्या होगा option b c d में a b c d में क्या होगे सही अब मैं answer बता रहा हूँ इसका सही answer option d होगा fly as brick अब हम लोग आते हैं question number eight में कहता है the color of pure cementage pure cement का color कैसा होता है option a है black is white, black, brown, grey तो इसका सही answer जो होगा वो होगा ग्रे, option d दोस्तो इसका जो answer है मैंने कहीं नूंडा था तो इसका answer जो मैंने कहीं पढ़ा था इसको तो इसका answer में जो दिया हूँ था ब्राउन दिया हूँ था लेकिन आप लोग खुद देखे होंगे cement cement color जो है gray जाए टाइप का दिखता है gray कहने का मतलब है कि हलका silver जैसा या आप लोगों को लगता है यह option c brown सही होगा तो आप लोग brown को ही समझे समझ सकते हैं तो option d मैं बता रहा हूँ option d correct होना चाहिए चलिए अब हम लोग next question देखते है next question है pen joel place was designed by option a है Frank furnace बी है बर नीनी और c है Johnson's बुर्गी और d है जियो जे बर्ग स्ट्रम 9 number questions का answer सही answer होगा वो होगा option c Johnson's बुर्गी अब देखिए दोस्तों यह जो है general aptitude मतलब reasoning का questions है यह 10 number question आपके screen पर दिख रहा है वो question है reasoning का काता है count the number of triangles in the given images दोस्तों यह जो figure दिया हुआ है इसमें बहुत ही simple है count करना लेकिन होता क्या है कि उस वक्त हम लोग को time कम रहता है exam all में solve करने का और count करने का इस वजह से हम लोग harbour में fastly करने चकर में गलत टिक लगा करके चले आते हैं इसको हम लोग मेरा advice रहेगा कि patience रखके और धीरे धीरे अच्छे तरह से इसको count कर लेंगे कितने triangle है total तो हम लोग यदि count करेंगे तो इसमें से आप लोग count किजिए और इसका answer को बताईए तब तक मैं इसका answer को चलिए आपने count कर लिया और मैं आप बता रहा हूँ इसका answer question number 10 का answer होगा वो होगा option number B 13 triangles है इस figure में 13 option B is correct अब दोस्तों देखते हैं हम लोग identify the series which follows next यहाँ पर दिया हुआ है आपको figure तीन figure दिये हुए है चौथा में क्या होगा इस step से आपको identify करना है तो इसका जो सही answer होगा दोस्तों question number 11 का वो होगा option C option C is correct answer अब आईए देखते हैं हम लोग question number 12 को question number 12 काता है a particle has two velocity V1 and V2 its resultant velocity is equal to V1 in magnitude the angle which the new resultant makes with V2 when V1 is doubled 12 का जो answer होगा question number 12 का वो होगा option B 90 degree अब हम लोग देखते हैं question number 13 काता है you have to dash smoking because it's not a good for you option A है leave B है quite C है even done और D है give up 13 number questions का answer जो होगा वो होगा option C even done option C is correct अब हम लोग देखते हैं 14 number questions 14 number questions है identify the given image यहाँ पर एक figure दिया हुआ इसको identify करना है option A है जोदपूर B है बनारस C है रामेश्वरम और D है इलहाबाद यह कौन सा जो है image है कहां का है इसको identify करना है तो आप लोगों ने identify कर लिया होगा अब मैं इसका answer बता रहा हूँ question number 14 का answer होगा B बनारस यह बनारस का image है दोस्तों अब दोस्तों लोग next question लोग देखते हैं काता है 15 number question से है how many pillars are there in parliament house में कितने pillar है दोस्तों इसका जो सही answer होगा वो 15 number questions का वो होगा option C 144 अब दोस्तों जो question आता है 16 number इस type का question का answer जो है आप लोग तो जरूर दे दीजेगा यदि आप लोग ask it roller का subscriber है तो fix है 16 number questions का answer question देखते ही आप लोग सोच लिए होगे इसका answer यह होगा क्योंकि मैं इस type का जो यह जो question है खास करी यह question जो भी 16 number में है यह questions का पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूँ और यह questions मैं explain भी क्या हो पिछले वीडियो में तो आप लोग इसका answer समझ ही गया होगे क्या होगा तो काता identify the type of staircase तो option A है spiral staircase, B है helical staircase और C है dogled staircase और D है none of these दोस्तो इस channel पे आप लोग नए है जो भी friend नए है आप लोग जो है पिछले वीडियो को जाकर देखिएगा maximum questions जो आप लोग solve कर सकते हैं previous year के अपने से इसलिए साड़े पिछले मैं जो पहले वीडियो आप लोट कर चुका हूँ उसको भी देखने का कोसिस कीजिए तो इसका जो option A होगा आप लोग समझ गए होंगे आप मैं बता देता हूँ फिर से जो नए नए friend है उनके लिए मैं आप answer बता रहा हूँ आपसर जो होगा option A होगा spiral staircase option A अब आते हैं लोग question number 17 में काता है give the full form of PCC option A है pure cement concrete, B है plain cement concrete, C है packed cement concrete और D है none of these PCC का full form क्या होता है 17 number questions का जो answer होगा वो होगा option B plain cement concrete option B is correct आप काता है 18 number questions में to which style does Taj Mahal belongs to Taj Mahal जो है कौन से style से belongs करता है option A है Hindu style, B है Islamic style और C है Christianic style और D है none of these तो option A, B, C आपको correct करने हैं तो इसमें से जो है question number 18 का जो answer होगा वो होगा B Islamic style में है ताज Mahal बना हुआ अब हम लोग देखते हैं दोस्तो question number 19 का answer identify the given type of brick bonding brick bonding का भी जो दोस्तो है पिछले मैं video बता चुका हूँ brick bonding के लिए questions था उसके लिए preparation नहीं करवाया हूँ लेकिन इस type of questions को solve करवा चुका हूँ तो आप उसमें जानी है कि पिछले वीडियो में था एक type का bond था और उसका figure दिया हुआ था उसमें भी identify करना था और इसमें भी रहे तो आप लोग यदि previous questions भी कीजिएगा तो bound का preparation हो जाएगा मतलब that means brick bound का preparation हो जाएगा तो यह जो भी आपके screen पर दीख रहा है यह कौन सा bound है यह आप लोग को बताना है option A है English bound, B है Flemish bound और C है Red Trap bound और D है Dutch bound दोस्तों यह इसका जो सही answer होगा वो 19 number questions का इसका सही answer होगा C Red Trap bound Red Trap bound एक ऐसा bound है जो reducing the cost of building, building का जो है cost को reduce करता है बनाने वक्त, brick को इस type से उसको sit क्या जाता है तो reduce होता है चलिए हम लोग next questions देखते है what follows next figure दिए हुए है तीन figure दिए हुए है उसमें observe करना है चोथा में क्या होगा option ABCD दिए हुए है आप लोग observe किजिए अब मैं answer बता रहा हूँ question number 20 का question number 20 का answer है option B is correct option B होगा सही अब हम लोग देखते हैं 21 number questions भी है गलत होने का संभावना है खर इस exam में minus marking नहीं है ये एक plus point है अब मैं इस कान से बता रहा हूँ 21 का जो होगा option B correct होगा चाइना चाइना में जो है maximum big number of tall buildings है compare to four options India, China, Malaysia, Pakistan अब हम लोग देखते हैं question number 22 काता है which one of the answer answer figure shows the correct view of that 3D problem figure after the problem figure opened up मतलब आपको एक दिया हुआ है problem figure और इसको इदी हम लोग open करेंगे खोलेंगे तो किस type का दिखेगा ये पूछ रहा है questions में तो ये सब questions का है कि आप लोग इदी preparation करन कर रहे हैं और आप लोग खुद से resolve कर रहे हैं तो वीडियो को pause करके आप लोग इसको think कीजिए, सूचिए और आप लोग option को में tick लगाईए और फिर वीडियो को play कीजिए और सुनिए कि answer सही कौन सा है तो अब मैं answer बता रहा हूँ, option जो होगा, a जो होगा, correct होगा 22 का question number 22 का option a is correct answer अब हम लोग देखते हैं 23 number question काता है which city is known as pink city, very easy questions ये questions मैं बता चुका हूँ previous video में पिछले video में मैं upload कर चुका हूँ और उसमें बता चुका हूँ कि which city is known as pink city, option a है देलही, b है जैपूर, d है जोदपूर और d है राजस्थान, simple questions का answer है option का जो है, आप लोग 23 number का option b जो होगा जैपूर को हम लोग pink city भी कहते हैं चलिए अब लोग next question देखते हैं, काता है काता है मिनाक्षी टेंपल, consist of how many pillars question में थोड़ा सा misprint हो गए हैं, लेकिन questions है मिनाक्षी टेंपल, consist of how many pillars मिनाक्षी टेंपल में कितने pillar हैं option A है 999, option B है 1001, C है 1000 और D है 500 24 number का correct answer होगा, option number C, 1000 that means मिनाक्षी टेंपल, consist of 1000 pillars अब आईए हम लोग देखते हैं, 25 number questions को 25 number questions है, ribbon building belongs to which style option A है Hindu style, B है Islamic style, C है Gothic style और D है Indo-Scanic style तो 25 number का correct answer होगा, option D option D, Indo-Scanic style अब दोस्तो 26 number questions जो भी आप अपने screen पर देख रहे हैं काता है, the value of sin 6 degree, sin 42 degree, sin 66 degree और sin 78 degree क्या होगा, option A, B, C, D दिए हुए हैं दोस्तो, मैं mathematics के preparation को जो वीडियो बनाया हूँ, previous वीडियो में मतलब जो की channel पर upload हो चुका है, आप लोग यदि चाहें तो देख सकते हैं playlist section में जा करके, तो उसमें मैं बताया हूँ, कि mathematics जो है two parts में पुछे जाते हैं, एक तो mathematics sections में होते हैं मतलब वो 11, 12th level के maths से questions पुछे जाते हैं दूसरा जो mathematics का section होता है, वो general aptitude का होता है तो इसका counting इसलिए नहीं क्यायता है, क्योंकि ये जो है under 10th level that means 9th, 10th के maths से ही questions पुछे जाते हैं, general aptitude मेरी maths से पुछे जाते हैं तो sin theta, तो मतलब that means आपको लोग trigonometry के questions है और आप लोगोंने class 10th में पढ़ा होगा trigonometry ये questions जो है 10th level का है, तो इस questions का answer आसानी से आप लोग solve कर सकते हैं तो इसका सही answer जो होगा मैं बता देता हूँ या फिर आप लोग इसको solve करके check करना चाहते हैं तो आप लोग वीडियो को post करके solve करके check कर लिजिए लेकिन मैं answer बता देता हूँ 26th number questions का जो answer होगा, वो होगा option B, 1 by 16 अब बात करते हैं लोग 27th number questions की काता है which is known as the temple town of Tamil Nadu which is known as the temple town of Tamil Nadu option A है काचिपूरम, B है मदूरे, C है स्रीरंगम और D है कुमबा कॉनम 27th number questions का option, answer जो होगा, वो होगा option B, मदूरे अब हम लोग देखते हैं question number 28 को काता है who is not an architect among the following दिये गए option में से कौन architect नहीं है option A है लुरियर बेकर, B है माइकल लेंग्लियो और C है फिलिप जॉंसन्स और D है अलवर अल्तो लुरियर बेकर तो option A है ही, option B जो है 28 नमर का questions हम लोग देख रहे हैं, तो option B माइकल यलो ये नाम सुनावा नया लग रहा है, लेकिन C जो है फिलिप जॉंसन्स और अल्वर अल्तो, इन दोनों के बारे में पढ़े हैं, तो option B जो है न्यू नाम लग रहा है और अलग रहा है, ये architect नहीं है, option B जो है correct answer है, चलिए अब हम लोग next question देखते हैं, 29 नमर काता है how many petals are there in lotus temple, lotus temple में कितने petals हैं, 29 नमर questions का answer जो होगा, वो होगा 7, option number D is correct, अब हम लोग 30 number questions का जो सही answer होगा, वो होगा option B अमरित सर अब हम लोग 31 number questions को देखते हैं, 31 number questions है the acoustics denotes, option A है waterproof, B है soundproof, C है airproof और D है none of the above, 31 number questions का सही correct answer होगा, वो होगा option B soundproof, अब बात करते हैं हम लोग, the green building rating system of India is known as, ये questions भी मैं बता चुका हूँ, पिछले वीडियो में, model set number 2 में, यदि आप लोग पूरा वीडियो को देखे होंगे, तो अबस इस questions का answer दे दिये होंगे, ऐसे तो पिछले जो model set number 2 है, उस वीडियो को पूरा जो देखे हैं कि पूरा वीडियो को देखे हैं, इससे पता चलता है कि सभी फ्रेंड जो हैं इमांदारी से पूरे वीडियो को नहीं देखते हैं, यदि आप लोग को दोस्तो प्रिपरेशन इमांदारी से करनी है, तो प्लीज वीडियो वीडियो को पूरा देखे क्योंकि इंपॉर्टेंट कोस्चन्स हैं और देखेगा एक्जाम हॉल में जब इंटर कीजिएगा तो याद आएगा कि एसकी टुटोरियल चैनल पे पढ़े थी ये कुछ तो रीजन होता होगा तो पहले मैं कॉलेक्ट करता हूं कोस्चन्स को इसके बाद देखता हूं कौन भेरी भेरी इंपॉर्टेंट है कौन रिपीट हो सकता है किस टाइप से कौन कोस्चन्स को पूछ सकता है इस टाइप का मैं बनाता हूं उसके बाद जो है उस पे अ आप लोग समझ गए होंगे क्या होगा तो चलिए आप्शने है L.E.D. B. है G.R.I.H.A. और C. है B.R.E.M. और D. है S.E.D. इसका सही आप्शन जो होगा वो होगा आप्शन B. G.R.I.H.A. आप्शन B. इस और आप्शन बी इस कोरेक्ट आप्शन यह जो है questions मैं बता चुका हूँ आप लोग समझ गए होंगे और जो new viewer है वो लोग इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें और पिछले बाद मैं जो वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ वो सब वीडियो को भी आवस यह देखें बहुत अच्छा से आपका जनरल एक्टिटूट का प्रिप्रेशन हो जाएगा चलिए अब हम लोग देखते हैं 33 नमबर कुस्चन्स को काता है विच अफ दा फोलोविंग आर्किटेक्ट डज मैनी फ्लिडिक बिल्डिंग्स टाइपस कुस्चन्स आपके स्क्रीन पर है और आप अच्छी तरह से देख सकते हैं 33 नमबर कुस्चन्स का जो अप्शन ए होगा सही आंसर जाहा हदीद अब हम लोग देखते हैं 34 नमबर कुस्चन्स कहता है count the number of surface in view given below आप लोगों को जो है number of surface को count करना है figure दिया हुआ है तो आप लोगोंने count कर लिया होगा या नहीं किये हैं तो उसको अस्थिस्ते कीजिए वीडियो को पास करके आप लोग और 34 number questions का answer में बता रहा हूँ इसका जो total surface है वो है 13 option B option B is correct answer अब हम लोग देखते हैं 35 number questions कहता है year तो इस question का preparation आप लोग कर लें अथ्वा अच्छा से तो इससे होगा कि आपका एक number fix रहेगा ये इस आपका question से और सब तो fix रहेगा ही रहेगा तो चलिए मैं 35 number questions का direct answer बताता हूँ इसका answer जो होगा option D होगा 180 degree अब है question number 36 a person crosses 600 meter long street in 5 minutes what is his speed in kilometer per hour इसका speed क्या है kilometer per hour में पूछ रहा है questions में तो option A है 3.6 kilometer per hour B है 7.2 और C है 8.4 और D है 10 तो 36 number questions का जो सही answer होगा वो मैं बताता हूँ और आप लोग इसको solve करके answer को match कर लिजेगा तो इसका सही answer जो होगा दोस्तो option B होगा 7.2 kilometer per hour option B is correct answer अब चलिए देखते हैं लोग 37 number questions को external wall thickness of thickness of building is external wall of thickness of building is option A है 6 inch, 2.5 inch, 9 inch और 8 inch 37 number question का जो सही answer होगा वो होगा option C 9 inch कहा जाता है wall को कि यह जो wall है वो है 10 inch का लेकिन वो 9 inch कर आता है क्योंकि एक brick का जो होता है वो 4.5 inch का होता है तो 2 brick लगता है तो 9 inch ऐसे 10 inch कर दिया जाता है उसमें cement, concrete और sand मिला करके तो चलिए अब हम लोग देखते हैं 38 number questions को काता है अब हम लोग देखते है 39 number questions को group of column is termed as option A है pillars, colonates, column sets, none of the above group options को समझे, questions को समझे, group of column is termed as तो column जो है group का वो क्या होता है pillar होता है, colonates होता है, column sets होता है या इन में से कुछ भी नहीं होता है तो आप लोग यदी पिछले वीडियो मेरा देखे होंगे तो उसमें है बताया हूँ तो जैसा कि मैं कहते आ रहा हूँ कि पिछला वीडियो देखे होंगे तो कोई भी previous questions यदी हम लोग देखे हैं तो उस पर से maximum questions आप लोग solve कर सकते हैं मैं वीडियो बहुत कम upload किया हूँ ऐसे लेकिन जितना upload किया हूँ वो बहुत ही sufficient है नाटा के को crack करने के लिए general aptitude के लिए तो आप लोग ये column वाला भी questions आप लोग solve कर सकते हैं यदी आप लोग पिछले वीडियो को देखे होंगे तो चलिए इसका answer मैं बताता हूँ 39 number questions का जो answer होगा वो होगा option B colonism चलिए अब हम लोग देखते हैं last questions इस episode का last questions है the ratio of the width of our national flag to its length is option A है 3 is to 5, B है 2 is to 4, C है 2 is to 3 और D है 3 is to 4 तो 14 number questions का सही answer होगा वो होगा option number C 2 is to 3 तो दोस्तों ये रहा इस वीडियो का कुछ questions और 40 questions थे और आप लोगों ने देखा और आज के वीडियो में बस इतना ही यदि आप लोगों को इस वीडियो से लिटेड कुछ भी problem हो कुछ भी confusion हो तो आप लोग हमको comment box में लेकर के अवस्य पूछें और यदि आप लोग कुछ लेकर के भेशते हैं सर नाइस वीडियो नाइस क्लास इस टाइप लेकर के भेशते हैं तो मैं motivate होता हूँ तो आप लोग हमको इस टाइप का भेश लेकर के भेश सकते हैं और लेकिन ज़्यादा पड़ेसान नहीं होना है और ज़्यादा यह सब फॉर्मलेटी में टाइम वेश नहीं करना है बहुत जल्द टवदक के लिए नमस्कार